हेलो दोस्तों, वेलकम टू माई यूटूब चलन, आज हम इस वीडियो में क्लास 10th Mathematics and CERT का चप्टर 3 के बारे में डिस्कस करेंगे, चप्टर 3 के आपका पैर ओप linear equation in 2 variable, अब यहाँ पे linear equation नाम दिया है, तो linear equation अपन, linear equation के बारे में अपन डिस्कस किया था, कि 1 variable, 2 variable और 3 variable, तो मैं वापिस स्टार्ट करता हूँ, linear equation पहले, linear equation, linear equation in 1 variable की मैंने standard form, polynomial में बताया थी, क्या होती है, ax plus b equal to 0, यह linear equation in 1 variable होती है, क्या होती है, 1 variable, अब मैं 2 variable की बात करूँ, तो ax plus by plus c equal to 0, यह किस में होती है, 2 variable में होती है, यह आपकी state line की general form को represent करती है, general form क्या होती है, y equal to mx plus c, यह state line की general form, जिसमें m क्या है, slope है, c क्या है, intercept है, ठीक है, तो linear equation किसे काते है, यहाँ पे 2 variable है, x और y, इस x को variable लेके चलूँ, तो इस x की maximum power कितनी है, 1, इस y की maximum power कितनी है, 1, तो इसको मैं क्या कर सकता हूँ, कि यह linear equation है, कितने में, 2 variable में, अब आपन बात करते हैं, 3 variable की, तो ax plus by plus cz plus d equal to 0, यह 3 variable की linear equation है, यह represent करता है equation of plan को, यानि plan की जो general form होती है, यह 12th में plan के बारे में अच्छा chapter है, बड़ा equation भी आता है वहाँ से, तो लेकिन यहाँ पे आप linear equation बात करें तो मैं आपको ऐसे discussion के तोर पे बता रहा हूँ, तो plan की यह जो क्या है, general equation होती है, और यह one variable की, अपन बात करेंगे इसकी, अब इसमें pair बोलावा है, तो दो pair लेने पड़ेंगे, और दो pair को किसी graph में represent करेंगे, तो graph में represent करने लिए coordinate geometry भी आनी चाहिए आपको, तो coordinate geometry के बारे में भी थोड़ा सा discuss कर लेते हैं, coordinate geometry या है, जिसको अपन Cartesian plane भी बोल सकते हैं, यानि coordinate geometry को किसे री, coordinate geometry में अपन Cartesian plane का यूज करते हैं, जो Cartesian plane के अंदर, यह वाली line कौन सी होती है, vertical line, और यह वाल लाइन कौन सी होती है, horizontal line, इस line को अपन कौन सी line बोलते हैं, x, x-dash या अपन बोल सकते हैं, x-axis, यह वाली y-dash होती है, यह line horizontal line है, यह vertical line है, यह दोनों line Cartesian plane को चार बरावर वागों में क्या करती हैं, divide करती है, यह आपका quadrant first, यह quadrant second, और यह quadrant third, और यह quadrant आपका fourth, यानि यह दोनों line, इस cardesian plane को चार बरावर वागों में divide करती हैं, उन्हीं को अपन क्या करते हैं, quadrant करते हैं, यह first quadrant है, यह second quadrant है, यह third quadrant है, यह fourth quadrant है, अब यह दोनों line जहांपे intercept कर रही हैं, उस point को origin point करते हैं, इस origin point की जो coordinate होते हैं, वो 0, 0 से अपन represent करते हैं, इस 0 से इधर में x की तरफ आऊं, तो यह सारी value किसकी होती है, positive की होती है, और इधर 0 से y की तरफ जाएं अपन, तो यह सारी value किसकी होती है, positive y की value होती है, इधर अपन जाएं तो ये सारी value negative y x की होगी और ये सारी value negative y की होगी अब बात करते हैं अपन कि इस first quadrant में इस x का और इस एक जगो मैंने ये positive बोला है और ये वाली line में मैंने positive का है यानि 0 से इस o point से यहां तक ही line positive तो ये positive ये positive तो पहले हमेशा coordinate को x, y के form में ही represent करता है इसको बोलते है x coordinate of x और इसको बोलते है coordinate of y तो पहला x का value आएगा दूसरा y की value आएगी तो यहां पे पहले ये line positive फिर ये line y की क्या है negative positive तो दोनों sign किसके आएंगे positive positive अब मैं इसकी बात करूँ तो पहला x का, x का क्या यहां पे negative फिर positive अब इसकी बात करूँ तो ये negative ये भी negative तो negative, negative ये value आएगी अपन discuss करेंगे कि graph में value कैसे put करेंगे उसके बारे में discuss लेंगे ये general knowledge यानि आपको पता होना ची इसके बारे में कि graph के अंदर होता क्या है प्लेन क्या होता है कोडिनेंट किस टाइब से अपन पूट करते हैं और ये जो पॉइंट आएगा इस पॉइंट के sign क्या होंगे ये x-axis आपका positive ये y-axis आपका negative ये चार बाद चार क्वार्टरूंट के अंदर किसी कोडिनेंट के sign यानि जो value अपन लेंगे उनके sign को represent करता है अब अपन डिसकस करते हैं chapter 3 के बारे में chapter 3 में क्या है pair of linear equation in two variable में तो मैंने एक दो variable equation मान ली एक चीज़ और डिसकस करके का हूँ कि अपन linear line का कोई भी गराब बनाओ कोई भी गराब बना लो हमेशा क्या मिलेगी एक state line मिलेगी इसलिए अपन इसकी जो general equation होती है linear equation की अभी मैंने यहाँ पर बताया थी क्या होती है ax plus by plus c equal to 0 यह linear equation in two variable की standard form या general form आप इसको बोल सकते हैं और यही क्या होती है state line को represent करती है state line के chapter में भी use करते हैं 11 class के अंदर chapter है अपन use करते हैं उसमें और उस state line की जो standard form होती है mx plus c के format में अब अपन बात करते है pair of linear equation two variable इसकी बात करें तो मैंने दो equation मान ली a1 दो equation बोलागे लेने एक नहीं तो pair का मत्वल क्या है दो तो a1 x plus b1 y plus c1 equal to 0 a2 x plus b2 y plus c equal to 0 यह equation number first हो गई और यह equation number आपकी second हो गई अब यह जो मैंने आपको बताया है यह अपन 3.2 के exercise के अंदर अपन इसके बारे में discuss करेंगे फिर भी मैं आपको बदा देता हूँ यहाँ इस x का coefficient क्या है a1 यहाँ पे x का coefficient क्या है a2 इन दोनों का ratio y के coefficient के ratio के क्या होना नहीं होना चाहिए equal नहीं होना चाहिए यहाँ से x और y को अपन solve करते हैं वो ही value intersecting point को ही represent करता है अब यहाँ पे एक intersecting point तो solution क्या होंगे one या unique solution अपन बोल सकते हूँ फिर इसको अपन क्या बोल सकते हैं consistent pair of the equation यानि जो equation है उसके pair क्या होंगे consistent इसका मतलब बतला है संगत हिंदी में बोलते हैं इसको संगत और इसको बोलते हैं a संगत inconsistent का मतलब बतला है a संगत फिर मैं बात करूं a1 upon a2 equal to b1 upon b2 equal to c1 upon c2 equal to 0 यानि इसका ratio इसका ratio इसका ratio इसका ratio इसका ratio इसका ratio तीनों आपस में क्या हो equal यदि equal आ जाए तो equation क्या होगी same होगी तो graph भी क्या बनेगा दोनों का same बनेगा तो मान लो कि मैं ये मनाओं कि ये एक graph है इस पर ये line हो गई तो दूसरी line की equation भी क्या हैगी इसको तो मैंने इसको ऐसे represent कर दिया अब देखो इस line की उपर एक दूसरी line है तो वो infinite तक जाएगी तो touch होती जाएगी तो उसको अपन क्या बोल सकते हैं उसके solution क्या होंगे infinitely solution या फिर आप बोल सकते हो many solution और graph किस type से बनेगा इस type से जिसके solution होते हैं वो equation क्या करेगी consistence करेगी जिसके solution नहीं होते हैं वो inconsistent इसके solution तो दोनों की equation क्या है consistence pair होंगे इनके फिर parallel की बात करूँ ये वाला not equal to में चला जाएगा यानि ये दोनो same आएंगे ये दोनो same नहीं आएंगे तो वो line कौन सी होगी parallel line parallel line के बारे में मैंने आपको बताया था कि parallel line कब होती है जब इनकी distance यहाँ से लेकर आप infinite तक चले जाओ उन दोनों line की distance यहाँ between the two distance यहाँ इन दोनो लैन की distance है वो क्या होनी चीए एक पल आनी चीए तब ये दोनों line क्या होगी parallel होगी यान neither लैन इन दोनों line के बीचमें जो distance वो इक पल आनी चीए कहीं तक चले जाओ infinity तो जाओ लेकिन distance क्या है एक पल आने चीए वो line कौन सी होती है parallel line अब parallel है तो कहीं पर touch नहीं होगी तो solution नहीं होगे तो solution नहीं होगे तो वो line है क्या होगी याई वो pair क्या होगा आपका inconsistence pair होगा अब अपन equation 3.1 के बारे में discuss करें 1.3.1 के अंदर first question आपका है आपताव टेल his daughter seven year seven year ago यानि आपताव अपनी डोटर से कहता है कि seven year ago seven year ago का मतलब seven साल यानि साथ साल पहले I was seven times as old as you were यानि में कितना था कि इसकी डोटर है उस डोटर की seven times age के equal था तो seven था तो सबसे पहले कौन बोल रहा है आपताव हो रहा है तो आपताव की जो age है उस present age को माल लेता है कि present age of आपताव equal to x और इस his daughter की जो present age है उसको मैं क्या माल लूँ वाई माल लेता हूँ अब अगले ने बोला है कि seven year एको माल लो मैं ये बोलूँ आपकी जो आज fifteen year है मैं ये बात करूँ कि आज आज आपकी fifteen year है तो आज से साथ साथ पहले कितनी होगी minus seven ही तो होगी तो fourteen में से seven जाएगा तो जो आएगा वो अपना answer आज आएगा फिर अपने इसकी बात करें I shall be three times as old कब three year now three year from now यानि आज आपकी पंद्रह है तो आज से तीन साल बात कितनी होगी plus three हो जाएगी तो three times as old as you will फिर आगे ये लिखावा है कि represent this situation algebrically and graphically यानि इसको आपको algebrically भी और graphically represent करके बताना है तो देखते let the present age of आपताव equal to x फिर लिखेंगी present age of his daughter y दोनों को मैं year के format में मान लेता हूँ ये भी year है तो इसकी x year है इसकी y year आप मैं बात करूँ seven year ago तो आज x है तो 7 साल पहले कितनी थी x minus seven इसकी आज y है तो 7 साल पहले कितनी थी y minus seven अब अगले ने बोला है कि इसकी age किसकी his daughter की age कितना time है seven time किसके equal है इस आपताव की age के equal होगा तो मैं लिख सकता हूँ x minus seven equal to y minus seven किसके साथ multiply seven के साथ में इस seven को अंदर multiply करोगे seven y minus 49 फिर x minus seven आ जाएगा फिर इधर ये seven इधर आएगा तो x minus seven y equal to minus 42 equation number first three year from now आज से तीन साल बाद आज x है तो तीन साल बाद कितनी होगी x plus three और आज y है तो x y plus three आ जाएगी अब अगले ने three times वोला है his daughter की three times की equal होगा तो x plus three equal to three into y plus three यह आपकी equation बन जाएगी यहाँ से x plus three equal to three y यह इधर multiply तो nine अब मैं इस three को इधर ले क्या होगा और इस three y को इधर ले क्या होगा तो x minus three y यह three इधर आएगा तो nine minus three कितना six यह equation number second अब graph यह तो हो गई algebraic representation हो गया अब आपको इसको graphically represent करना है तो from equation one को क्या ले सकता हूँ x minus seven y equal to minus forty two x equal to minus forty two plus seven y यहाँ से first upon value put करेंगे यहाँ यहाँ पे value put करो x की अपने आप चलती आएगी minimum आपको तीन value तो निकालो या चार भी आप निकाल सकते हो तो मैं तीन निकाल के आपको बता रहा हूँ when y equal to five यहाँ पे five put करो कितना seven into five कितना 35 तो कितना minus forty two plus thirty five कितना जाएगा minus six बड़ी value में से यानि बड़ी value किसकी है negative छोटी value किसकी है positive तो छोटी में से बड़ी minus होगी तो value किसकी आएगी negative आएगी second y equal to six put करेंगे तो यहाँ पे put करो six कितना seven into six कितना forty two forty two minus forty two कितना zero अब y equal to seven put करो forty nine तो minus forty two plus forty nine कितना x की value कितनी आगी seven इसको अपन box के अंदर represent आगे कर देंगे अब अपन बात करें इस box के तो इस box के अंदर क्या आएगा देखो यह आपका three y इदर आएगा तो six plus three y अब first में y equal to zero put कर दो तो यह zero आजाएगा x की value कितनी आजाएगी six अब इसकी value one put कर दो minus का तो three का minus के साथ multiply होगा तो minus three और minus three इससे minus होगा तो कितना आजाएगा three आजाएगा फिर when y equal to minus two यहाँ पर put कर दो तो x की value कितनी आजाएगी zero आजाएगी अब इसको मैं box के अंदर represent कर देता हूँ तो x minus seven y equal to minus forty two गो तो y की value five ती तो x की value minus seven इसकी six ती तो x की value zero इसकी seven ती तो x की value seven इसका graph यह आजाएगा अब देखो इसमें जो पहली value वो कितनी है minus seven comma five तो minus seven यहाँ से और five यहाँ से यह पहला coordinate आगया zero comma six zero comma six अब मैं एक चीज़ और बदा इस line पे x की value हमेशा zero और इस line पे y की value हमेशा zero यह आपकी equation of x axis कहलाती है यह equation of y axis कहलाती है यहाँ पे x की value zero है तो पहला point zero x हो गया फिर y की value कितनी है six तो आपका second point यह हो गया फिर seven comma seven तो seven x का यह रहा यहाँ से अपन उपर जाएंगे क्योंकि positive value उपर जाना पड़ेगा तो यह y की value आजाएगी seven comma seven इस equation का नाम क्या है x minus seven y equal to minus forty two अब आगे यह कर देना क्योंकि इसी का meaning होता है कि line आपकी कहा जा रही है infinite जा रही है आप जैसे जैसे y की value put करते जाओगे वेसे वेसे आपको x की value मिलती जाएगी तो line क्या जाएगी infinite तक जल चलती जाएगी तो यह आपकी इस line का graph हो गया अब second की बात करें तो second आपको मैंने पिछे करवाय हुआ है आपको exam में आए तो exam में ऐसे करके दिखाना है फिर आपको box बना के show करना है ऐसे नहीं कि equation के नीचे direct box कर दो यह करके आना आपको यह चीज जो मैंने आपको करके दिखाए है फिर आपको graph के अंदर जो graph दिया है आपको उस graph के अंदर graph बनाना है और इस box की बात करूँ तो y की value 0 थी तो x की value कितनी आगई 6 आगई यह minus 1 और तो यह कितनी आजाएगी 3 यह minus 2 यह कितनी आजाएगी 0 इसको represent करूँ तो 6,0 पहला point यह रहा 6,0 दूसरा point 3, minus 1 यह रहा फिर 0 x की value कितनी है उन्हें x की value कितनी है 0 तो y axis पे 0 होती है y की value कितनी है minus 2 इन सब point को आप मिला दोगे तो अपनी equation बन जाएगी x minus 3 y equal to 6 का graph बन जाएगा यह भी कहां तक जा रही है infinite एक चीज जहां रखना इस point को आप represent करो तो इसे करके इसे represent करना कई बचे इसे कर देते हैं इसे नहीं करके आना आपको अच्छे से करके आना फिर line सब point को आप मिला दोगे तो line की equation आपको मिल जाएगी next question की बात करें next question है the coach of cricket team buy 3 bet and 6 ball for 3900 यानि 3 bet और 6 ball खरीदने पर 3900 रुपे लग रहे हैं later see by another bet and 3 more ball of same kind of 1300 represent the situation algebraic and geometry कर ली यह आपको represent करके बताना है अब देखो यहाँ पर bet दिये हुए कि इतने bet खरीद ली इतनी बोल खरीद थी लेकिन आपको कोश्टन दी वी हैं तो सबसे पहले आप क्या माल लो एक जो bet खरीदा है उस bet की rate निकाल लो तो क्या लिखोंगे आपन लेट करके माल लेना आप कि cost of one bet या a bet कितनी माल लो x rupees माल लो फिर मैं मानू कि cost of a ball equal to कितना y rupees यदि एक ball की x है तो 3 की कितनी आएगी 3 x हो जाएगी यानि वो इसी सिधा सा मैनिंग कि यदि एक x की एक ball की value 10 है तो 3 की कितनी हो कि 10 into 3 30 तो होगा तो यहाँ पे जो bet की cost वो कितनी है x rupees तो 3 bet की कितनी हो जाएगी 3 x यहाँ पे ball की cost वो कितनी है y तो इसकी कितनी है जाएगी 6y equal to 3300 रूपी जाएगी अब मैं दूसरी condition जो गिवन है उसकी बात करूँ तो 1 bet और 3 ball खरीज रहा है तो 1 bet यह हो गया प्लस ball कितनी थी 3 1 की cost y है तो 3 की कितनी हो गई 3y इसकी value 1300 अब इसका मैं box मनाऊ तो पहली equation यह थी इस equation को अपन ऐसे ली सकते है कि क्या ली सकते है पहले तो 3 कॉमा निकाल लो 3 कॉमा निकालेंगे तो x plus 2y plus equal to 1300 अब यह जो 2y यहाँ पर आया था वो इधर है यानि इस form में ली सकते है यह 2y इधर आएगा तो x equal to 1300 minus 2y आजाएगा फिर इसी को मैं क्या ली सकता हूँ box के अंदर की y की value में फाइफ हंड्रेड फुट करूँ तो 502 कितना 1000 1000 को माइनस करेंगे 1300 मेसेज तो कितना आजाएगा 300 आजाएगा फिर y की value में 600 पुट करूँ तो 6 into 2 कितना 12 यानि 1200 1200 को माइनस करना है 1300 में से तो कितना आजाएगा 100 अब यहाँ पे 700 पुट करतो 7 को यहाँ पुट करूँगा तो कितना 1400 आजाएगा 1400 को 13 में से आप माइनस करोगे तो माइनस का 100 यह आपका graph में रिपर्जेंट कियावा है फिर में इस दूसरी equation को रिपर्जेंट करना चाहूँ तो दूसरी equation के अंदर ये equation आगई इसको मैं y की value 300 पुट करोँ तो देखो 3 into 3 कितना 900 900 माइनस होगा इससे तो 400 फिर 200 यहाँ पे पुट करोगे तो 500 600 600 को माइनस करोगे यहाँ पे आप माइनस करोगे तो 1200 को माइनस करो 1300 से तो कितना 100 यह इसका box हो गया अब इन्ही दोनों box को मैंने इस graph के अंदर रिपर्जेंट किया आप self करना यहाँ पे equation का नाम लिखावा है और यहाँ पे इस equation का नाम नहीं लिखावा है तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे कितना है x plus 3y equal to 1300 यह इसकी equation आप चेक करना मैंने एक-एक point को रिपर्जेंट किया है अब next question किया अपन discuss करते है next question किया आपका the cost of 2 kg of apple and 1 kg of grapes on a day was found to be 160 rupees after a month the cost of 4 kg of apple and 2 kg of apple is 300 represents the situation algebraically and geometrically yani 2 kg apple की cost और 1 kg of grapes की इन दोनों का अपन खरीद के लाते है तब कितनी cost लग रही है 160 rupees लग रही है तो यहाँ पे आपको cost ने दी वी है तो सबसे पहले cost मान लो किसकी 1 kg apple की मान लो x मान लेते हैं फिर 1 kg of grapes की मान लेते हैं तो अपन करते हैं the cost of apple equal to x rupees per kg cost of grapes equal to y rupees per kg अब आपको cost 2 kg की निकालनी है तो 1 kg कितनी rate है apple की x है तो 2 की कितनी हो जाएगी 2 x यदि 1 kg grapes है तो 1 kg grapes की value कितनी हो जाएगी y यह दोनों चीज़ आप लेके आते हो तो दोनों की rupees कितने लगते हैं 160 यानि इन दोनों को 8 करोगे तब 160 आएगा अब आप 4 kg apple लेते हो तो इसकी cost कितनी लगेगी x into 4 फिर y kg grapes लेते हो y rupees per kg है तो 2 kg ले रहे हो तो y to y आजाएगा और इस दोनों की rupees कितने दे रहे हैं 300 यहाँ से मैं इस equation क्या ली सकता हूँ 2 से divide करके कि 2x plus y equal to 150 या जाएगा फिर अपन इस equation की बात करूँ 2x plus y equal to 160 यहाँ से y equal to 160 यह 2x इदर आएगा तो negative आजाएगा अब इस x की value पूट कर दो इतने देर y की value पूट कर रहे हैं x की value आज पास value पूट करना है ग्राब ऐसे नहीं कि एक पॉट तो एकदम लोगा जाए एक पॉट बहुत हाई तो एकदम पास पास मिलाना आपको तो x की value क्या पूट करूँ 60, 60 into 2 कितना 120, 120 को minus 60 into 160 यह आपका 40 आएगा यहाँ पे 40 आएगा 60 60 अपन पूट करेंगे तो x की value कितनी आगई 60, 60 into 2 कितना आजाएगा आपका 160 और 160 यहाँ पे आप पूट करोगे यहनि 120 को minus करोगे तो 40 आजाएगा 40 यहाँ पे पूट करोँ तो 80, 80 minus sorry अपन x की value पूट कर रहे है यह आपकी x की value x की value 50 आप पूट करोगे तो कितना आजाएगा 2 into 50 कितना? 100 160 में से 100 आप minus करोगे तो 60 आजाएगा अब 60 पूट कर दो तो कितना आजाएगा 120, 120 को minus करो तो 40 आजाएगा 2 into 70 कितना आजाएगा 140, 140 को minus करो तो कितना आजाएगा 20 इसको मैंने graph में represent किया है तो पहली equation यह थी पहला point आपका क्या? 50 into 60 तो पहला point यह रहा यह आपका 50X की value और यह Y की value 60 फिर दूसरा point 60 into तो X की value 60 Y की value 40 फिर X की value 70 Y की value इन सारे point का मिलाओगे तो यह state line मिल जाएगी फिर यहाँ पर इसका नाम represent कर दिया है मैंने दूसरी equation की बात करें तो दूसरी equation आपकी है 2X प्लस Y equal to 50 यह केसे है मैंने आपको बता है यहाँ से 2 common निकालना है 2 को common निकालो यहाँ से भी 2 common तो यहाँ पर divide होगे कितना जाएगा? 150 आजाएगा तो Y equal to 5 150 minus 2X X की value 50 put करो तो यहाँ पर कितना जाएगा? 550 आजाएगा और यदि मैं 60 put करो तो यहाँ पर 30 यदि 70 put करो तो यहाँ पर 10 इसको भी मैंने graph में represent किया हुआ है आप देखना यह पहला point है यह दूसरा point है यह तीसरा point इन तीनो point को आप join करोगे यह एक state line मिलेगी आपको और यह आपकी इस equation की graph और इनको अपन represent करें तो यह आपका x है और यह आपका x days है यह y है और यह आपका y है यह आप exam के अंदर इतनी formality आप करके आना है फिर यह graph आपको ऐसे value put करके बनानी है Thank you so much